इंफेमस चीटिंग इंस्टिंस इन क्रिकेट जेंटिल्मेंज गेम होने के बावजूद कई बार प्लेयर्स मैचेस जीतने के लिए अनफेर मीन्स का इस्तमार करते हैं उनके एक्शन्स के कॉंसेक्वेंसिस तो भारी भरकम होते ही हैं लेकिन साथ में वो क्रिकेट के खेल का रेपूटेशन भी खराब कर देते हैं। In this video, we'll talk about a few instances of cheating in cricket. Number 5 पे, Dennis Lily's Aluminium Bat 1979 में, England के खिलाफ legendary bowler Dennis Lily ने decide किया कि वो Aluminium bat के साथ पिछ पर उतरेंगे। The bat caused a lot of wear on the ball. England के players और captain इस bat के इस्तमाल के खिलाफ प्रोटेस्ट करने लगे और umpires ने ये notice करते हुए Dennis Lily को bat change करने का order दिया। गुसे में आकर उन्होंने bat को जोर से फेक दिया। हाला कि उस time ऐसे bat के इस्तमाल को लेकर कोई rule नहीं था लेकिन इस incident के तुरंद बाद rules को amend किया गया। इंग्लेंड और पाकिस्तान के बीच चौते टेस्ट में umpires ने पता लगाया कि पाकिस्तानी फील्डर्स ने illegally बॉल की condition change की थी। इस कारण इंग्लेंड को पाच penalty runs और एक replacement ball दी गई। इस decision को प्रोटेस्ट करने के लिए चाय के बाद पाकिस्तानी फ्लेयर्स ने पिच पर उतरने से इंकार कर दिया। This was the first four-feated match in test cricket history. ICC ने कप्तान इंजमाम उल्हक को उनकी टीम के actions के लिए चार मैचों के लिए suspend कर दिया था। नमबर तीन दे नो बॉल्स दा चेंज़्ट क्रिकेट इंग्लिड के इस action के लिए bookmaker मजर मजीद से bribes accept किये थे। News of the World tabloid के underground reporters ने sting operation करते हुए इस match fixing incident का खुलासा किया और सभी players को jail की सजा काटनी पड़ी। महम्मद आसिफ, सल्मान बार्ट और महम्मद आमिर को लंबे समय के लिए cricket से ban भी किया गया था। 1981 में New Zealand के खिलाफ Trevor Chappell की underground delivery cricket के सबसे infamous moments में से एक है। Match के आखरी ball पर New Zealand को draw करने के लिए 6 run चाहिए थे। Delivery के पहले Australian captain Greg Chappell ने अपने भाई Trevor को clearly instruct किया था कि वो गेंद को along the ground डालें जिससे batsman 6 ना मार पाए। Trevor Chappell ने यही किया और Australia series 2-1 के margin से जीत गई। इस incident के बाद underground delivery को cricket से ban कर दिया गया था। Number 1 Australian ball tampering controversy Australia versus South Africa 2018 March 2018 में South Africa के खिलाफ तीसरे test में Cameron Bancroft पर ball tampering की allegation लगी। बाद में पता चला कि Australian captain Steve Smith और vice captain David Warner भी इस plan में शामिल थे और उन्होंने ही यह plan originally बनाया था। Warner और Smith को Australian cricket ने एक साल के लिए suspend कर दिया और Cameron Bancroft को 9 महीने के लिए suspension मिली। इस sandpaper gate scandal को बेहत international coverage भी मिला जिससे Australian cricket को बदनामी का सामना करना पड़ा। कर दो